फाइनली वीडियो में बने रहना दोस्तों। आज आपको दिखाएँगे राजा महाराजाओं की नगरी मांडू क्षेत्र, जो कि यहाँ पे स्थित है घी तेल की बावड़ी, सोनगढ़ किले के जस्ट पीछे, जो कि मांडू में स्थित राजा महाराजाओं जो उपयोग करते थे घी तेल, तो उसकी बावड़ी आपको दिखाएँगे दोस्तों। वीडियो में कंटिन्यू बने रहना। जय हिंद, जय भारत दोस्तों। फाइनली फ्रेंड्स देख सकते हो चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ी है और ये सोनगढ़ किले के जस्ट पीछे है। तो आपको दिखाते हैं घी तेल की बावड़ी, घी तेल की बावड़ी। फाइनली में फ्रेंड्स पहुंच चुके हैं अपन, थोड़ी ही दूर और पे है और फिर दिखाते हैं आपको सोनगढ़ किला के जस्ट पीछे जो बना हुआ है घी तेल की बावड़ी। तो फ्रेंड्स लोग ये मॉर्निंग का टाइम है, सुबह का, तो आप देख सकते हो दोस्तों ये द्वार आ चुका है, आपको दिख रहा होगा खंडर टाइप जो कि मांडू में स्थित है। फाइनली में फ्रेंड्स लोग यहाँ पे जो ये पत्ते ही पत्ते छाइले हैं, तो ये है तेल की बावड़ी और इधर बैक साइड में ये है घी तेल की बावड़ी। तो आपको दिख रही होगी जो कि यहाँ पर पत्ते ही पत्ते हैं, तो यहाँ पे इतनी सफाई नहीं होती है। ये सोनगढ़ किले के जस्ट पीछे है घी तेल की बावड़ी, जो कि यहाँ पर स्थित है सोनगढ़ किले के जस्ट पीछे। तो फाइनली आपको पैदल चलना पड़ेगा पाँच छः किलोमीटर, जब जाके आपको ये दिखेगी घी तेल की बावड़ी। तो फाइनली फ्रेंड्स लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों में फैला देना। आप देख सकते हो कैसा बना हुआ है यहाँ पर खंडर टाइप। तो फाइनली ये जंगल में मौजूद है सोनगढ़ किले के जस्ट पीछे। तो फाइनली फ्रेंड्स लोग अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों में फैला देना। तो यह जो आपको दिखाई दे रहा है ये घी तेल की बावड़ी है, जो कि सोनगढ़ किले के जस्ट पीछे। अभी बारिश कम की वजह से यहाँ पे पानी नहीं भरा है। बाकी जो कि मांडू के जितने भी राजाएं थे तो वह इनका उपयोग करते थे उनके टाइम में। घी तेल की बावड़ी इसे माना जाता है यहाँ पे। ये सोनगढ़ किले के जस्ट पीछे है दोस्तों। तो अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों में फैला देना दोस्तों। जय जोहार, जय आदिवासी, जय हिंद, जय भारत दोस्तों। और भी आपको एक वीडियो दिखाऊंगा जो कि इसके जस्ट पीछे बहुत ही बढ़िया पॉइंट है। तो फाइनली मैं इसके पीछे जाके आपको और वीडियो बताता हूँ, मतलब कैसी यहाँ सीन है, जो कि सोनगढ़ किले के जस्ट पीछे ये घी तेल की बावड़ी दिखा दी है आपको। तो फाइनली फ्रेंड्स और आपको दिखाऊंगा मैं ऐसी ही वीडियो, तो वीडियो में बने रहना दोस्तों। जय जोहार, जय आदिवासी, जय हिंद, जय भारत।